Bangladesh के चीफ जस्टिस Obaidul Hasan को भी अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। इस इस्तीफे के बाद बड़ा सवाल यह खड़ा हो गया है कि आखिर अगला नंबर किसका है? कब थमेगी ये इस्तीफों की झड़ी? क्या ये इस्तीफे होने के बाद छात्रों का गुस्सा शांत हो जाएगा? क्या पड़ोसी मुल्क की नई सरकार छात्रों की उम्मीदों पर खरा उतर पाएगी? क्या Sheikh Hasina के सभी समर्थकों का इस्तीफा लेकर छात्र शांत हो जाएँगे या उनकी मंशा कुछ और है? हमेशा से कहा जाता है कि युवा वर्ग ही देश की दिशा और दशा को तय करता है। मामला चाहे देश के विकास का हो या फिर राजनीति का, युवा हमेशा केंद्र में रहते हैं। अगर युवा किसी राजनीतिक दल के साथ आ जाएँ तो उस पार्टी को सत्ता में आने से कोई नहीं रोक सकता, और अगर वही युवा सरकार से नाराज हो जाएँ तो तख्ता पलटने में भी समय नहीं लगता है। और इसका जीता जागता उदाहरण है Bangladesh. यहाँ रातों रात हुआ है तख्ता पलट। अब तख्ता पलट तो हो गया, Sheikh Hasina को अपनी जान बचाकर भागना पड़ गया, यानी छात्र बनाम सरकार की लड़ाई में एक बार फिर जीत हो गई छात्रों की। लेकिन इसी के साथ सवाल यह खड़ा हो गया है कि ये आंदोलन अब कब रुकेगा? छात्र शांत होंगे या अब देश में छात्रों का ही राज चलेगा? कहीं ऐसा ना हो कि Sheikh Hasina को कुर्सी से उतारकर छात्रों ने अभी जिसे कुर्सी पर बैठाया है उससे भी उनका मोह भंग हो जाए, क्योंकि आंदोलन के बाद बनने वाली सरकारों का इतिहास भी अच्छा नहीं रहा है। Bangladesh में जो हालात हैं वो किसी से छिपे नहीं हैं। यहाँ जुलाई में छात्रों का आंदोलन शुरू हुआ और अगस्त की शुरुआत में ये इतना तेज हो गया कि सरकार ने घुटने टेक दिए। Sheikh Hasina के इस्तीफे के बाद से देश में इस्तीफों की झड़ी लग गई है। एक एक करके Sheikh Hasina के लगभग सभी समर्थकों को या तो हटा दिया गया है या उन्हें इस्तीफा देने को मजबूर कर दिया गया है। और जानकारों का तो ये दावा है कि ये सिलसिला अभी थमने वाला नहीं है। इसमें Bangladesh के मुख्य न्यायाधीश का नाम भी अब जुड़ चुका है, जिन्हें Sheikh Hasina का समर्थक माना जाता था। तो अब पहले ये देखते हैं कि पिछले दिनों में Bangladesh के किन दिग्गजों के इस्तीफे हो चुके हैं या उन्होंने जान बचाने के लिए देश छोड़ दिया है। Supreme Court के आदेश के बाद जब आंदोलन भड़का और सेना आंदोलन पर काबू पाने में नाकामयाब हुई तो सेना ने Sheikh Hasina को 45 मिनट में देश छोड़ने को कहा, जिसके बाद उन्होंने 5 अगस्त को देश छोड़ दिया। इसके बाद माना जा रहा था कि शायद अब आंदोलन थम जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। छात्रों ने इसके बाद हसीना समर्थकों के भी इस्तीफे मांगने शुरू कर दिए, खास तौर पर उन अधिकारियों और संवैधानिक पदों पर तैनात लोगों के जो Sheikh Hasina के इशारे पर काम कर रहे थे या उनके करीबी माने जाते थे। इसकी शुरुआत हुई 7 अगस्त से, जब बांग्लादेशी सेना में बड़ा फेरबदल हुआ और भारत समर्थक Major General Jainul Ahsan को बर्खास्त कर दिया गया। हालात जब काबू में आते नहीं दिखे तो हसीना सरकार में शिक्षा मंत्री रहे मोहिबुल हसन चौधरी और ग्रामीण विकास मंत्री मोहम्मद तजुल इस्लाम अपने परिवार के कई सदस्यों के साथ देश छोड़कर भाग गए।
इसके अलावा पूर्व वित्त मंत्री अबुल हसन महमूद अली, खेल मंत्री नजमुल हसन पापोन और ढाका साउथ सिटी कॉरपोरेशन के Mayor Sheikh Fazle नूर तापोश, मुंशीगंज तीन के पूर्व सांसद मृणाल कांति दास और Supreme Court के जज मोहम्मद बदरुज्जमा को भी देश छोड़कर अब जाना पड़ा। छात्रों का गुस्सा इतने पर भी शांत नहीं हुआ और Sheikh Hasina के समर्थकों को निशाना बनाना उन्होंने जारी रखा। यहाँ तक कि भीड़ ने बांग्लादेशी एक्टर और उसके पिता की जान इसलिए ले ली क्योंकि वो Sheikh Hasina के समर्थक थे। एक्टर सलीम Sheikh Hasina की पार्टी आवामी लीग से जुड़े थे। उन्होंने हसीना के पिता मुजीबुर रहमान पर बनी फिल्म प्रोड्यूस की थी और यही उनके लिए मुसीबत बन गया। उन्हें अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। सिर्फ यही नहीं, भीड़ ने फेमस बांग्ला सिंगर राहुल आनंद का ढाका के धानमंडी में 140 साल पुराना घर जला दिया। Bangladesh में संसद भंग होने के बाद सरकार में बड़े पदों पर बैठे कई अधिकारियों के इस्तीफे आने शुरू हो गए। हसीना सरकार के attorney general A M Amin Uddin ने इस्तीफा दे दिया। अब Bangladesh की सबसे बड़ी सिक्योरिटी एजेंसियों में से एक रैपिड एक्शन बटालियन के चीफ को भी बदल दिया गया और अब इस एजेंसी को AKM Shahidur Rahman लीड करेंगे। ये इस्तीफों का दौर अभी थमा ही नहीं था कि छात्रों ने Supreme Court के बाहर प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। Supreme Court को घेर लिया। छात्रों ने कहा कि अगर जजों ने इस्तीफा नहीं दिए तो हसीना की तरह उन्हें भी कुर्सी से खींचकर उतार देंगे। प्रदर्शनकारी छात्रों का आरोप है कि Supreme Court के जज हसीना से मिले हुए हैं। कोर्ट ने सरकार के इशारे पर ही आरक्षण लागू करने का आदेश दिया। और वैसे बता दें कि Bangladesh में छात्रों का ये आंदोलन शुरुआत में Supreme Court के आदेश के खिलाफ भी भड़का था। Supreme Court की तरफ से Bangladesh की आजादी में योगदान देने वालों के परिजनों को 30% आरक्षण देने का प्रावधान सरकारी नौकरियों में लागू कर दिया गया था, जिसके बाद Bangladesh में बड़े पैमाने पर छात्र सड़क पर उतर आए थे। छात्र पहले से ही चीफ जस्टिस से नाराज थे। बाद में मुख्य न्यायाधीश के इस्तीफे की मांग को लेकर अचानक से प्रदर्शन तेज हो गए थे, जिनको नई बनी अंतरिम सरकार के कई नेताओं का समर्थन भी मिला। Supreme Court परिसर में पत्रकारों से बात करते हुए Supreme Court के चीफ जस्टिस Obaidul Hasan ने कहा था कि मैंने वकीलों की सुरक्षा को देखते हुए इस्तीफा देने का फैसला किया है। इस्तीफे के लिए कुछ औपचारिकताएं होती हैं, उन्हें पूरा करके मैं आज शाम तक अपना इस्तीफा राष्ट्रपति मोहम्मद Shahabuddin को भेज दूंगा। लेकिन प्रदर्शन को बढ़ता देख आखिरकार Supreme Court के चीफ जस्टिस Obaidul Hasan को इस्तीफा देने की घोषणा करनी पड़ी और फिर उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अब जानकार कह रहे हैं कि छात्रों का अगला निशाना Supreme Court के दूसरे जज हैं। अब छात्र उनके इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। वैसे निशाने पर Bangladesh के Shahabuddin भी हैं और कहा जा रहा है कि उनसे भी जल्दी ही इस्तीफा लिया जा सकता है।
Shahabuddin को भी Sheikh Hasina का करीबी माना जाता है। वैसे निशाने पर Bangladesh का चुनाव आयोग भी है और मुख्य चुनाव आयुक्त भी इस्तीफा देंगे या उन्हें हटाया जाएगा, ये भी जल्द ही साफ हो जाएगा, क्योंकि जानकारों का कहना है कि छात्रों का गुस्सा एक बार फूट चुका है और अब ये बहुत मुश्किल है कि इस आंदोलन को वो बीच में रोक देंगे। वहीं जिस तरह से इस छात्र आंदोलन ने Bangladesh में तख्ता पलट करवा दिया, उससे एक बात तो साफ हो गई है कि छात्रों के हौसले बुलंद हो चुके हैं। जो लोग आज इन छात्रों को समर्थन दे रहे हैं, मुसीबत उनके लिए भी बढ़ रही है। छात्रों से अब देश की अंतरिम सरकार को भी डरना पड़ेगा। यही नहीं, आगे बनने वाली सभी सरकारों को अब छात्रों से डरना पड़ेगा। क्या पता कब किस बात पर छात्र भड़क उठें और आंदोलन करने सड़क पर उतर जाएं। Bangladesh में राजनीतिक उथल-पुथल के बीच 8 अगस्त को रात साढ़े आठ बजे नई सरकार का शपथ ग्रहण हुआ था। आर्मी चीफ वकार उज जमान ने इसकी जानकारी दी थी। उन्होंने बताया था कि नई सरकार में 15 सदस्य होंगे। अंतरिम सरकार का चीफ एडवाइजर Mohammad Yunus को बनाया गया है और सेना की तरफ से जो बताया गया वैसा हुआ भी। अब जानकारों का कहना है कि जैसे-जैसे छात्रों की मांगे मानी जा रही हैं, उनका आंदोलन उतना ही उग्र होता जा रहा है, उनकी मांगे बढ़ती जा रही हैं। इसलिए ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि Bangladesh इस समय छात्रों के हाथ में है। वो जैसा चाहेंगे सरकार को फैसले लेने के लिए मजबूर कर देंगे और अगर सरकार उनके मन मुताबिक नहीं चली तो सरकार गिरा देंगे। इसलिए जब चीफ जस्टिस ने इस्तीफा दिया तो सवाल उठने लगा कि अब अगला नंबर किसका है, अगला इस्तीफा किसका होने वाला है, अब छात्रों की अगली मांग क्या होगी, क्या अब छात्र शांत हो जाएंगे? क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक Bangladesh में हुए हिंसक प्रदर्शन से बीते 15 दिनों में पिचहत्तर हजार करोड़ टका यानी कि चौवन हजार करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। यही नहीं, आंदोलन की आड़ में आपराधिक घटनाएं भी तेजी से बढ़ी हैं और जो हालात बने हुए हैं उसे देखकर ये आंदोलन अभी थमने वाला नहीं है। तो आपको क्या लगता है कि Bangladesh में इस्तीफों की झड़ी में अगला नंबर किसका हो सकता है? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें ये भी बताइएगा। और तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए DB Live. नमस्कार।